आज यह वीडियो बहुत ही कमाल का, बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं O general DC inverter air conditioner के बारे में। इसमें जो एरर कोड आते हैं, जिसमें कि डिस्प्ले में शो नहीं होते एरर कोड, लेकिन इसमें operation लाइट ब्लिंक करता है, टाइमर लाइट और operation लाइट ब्लिंक करता है। इसे हम कैसे पहचान सकते हैं कि कितनी बार ब्लिंक होता है, तो कौन सा एरर है उसमें, कौन सा फॉल्ट है, आज स्टेप बाय स्टेप हम बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। वीडियो को एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है। इसमें तीन चार एरर को लेकर मैं बताऊंगा कि तीन चार एरर कौन सा कितनी बार operation लाइट कितनी बार ब्लिंक करता है, तो कौन सा फॉल्ट होता है। कंप्लीट देखते रहिए एक एक पॉइंट को। और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो चलिए वन बाय वन करके हम सीखते हैं कि operation लाइट कितनी बार ब्लिंक होता है। लेकिन देखिए हमारे चैनल पर एक गिव अवे चल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर डिस्प्ले में एक गिव अवे चल रहा है, जिसको आप जा कर के जीत सकते हैं पार्टिसिपेट करके। वीडियो में पार्टिसिपेट करिए। पार्टिसिपेट कैसे करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर ऊपर आई बटन में फ्लैश हो रहा है वहां से क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं और जाइए उसमें पार्टिसिपेट करके इस एयरफोन को आप जीत सकते हैं बहुत ही आसानी से। मैं आपके एड्रेस पर कुरियर कर दूंगा। तो चलिए O general DC inverter air conditioner के सबसे पहले एरर कोड की बात करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन लाइट दिए जाते हैं डिस्प्ले में, operation लाइट और टाइमर के लिए और सुपर क्विट के लिए यहाँ पर लाइट दिया जाता है। तो operation लाइट और टाइमर लाइट कितनी बार ब्लिंक करे तो कौन सा एरर है। तो सबसे पहला एरर हमारे सामने है, ये operation light blink two time plus timer light blink two time, यानी कि अगर operation लाइट और टाइमर लाइट दो दो बार ब्लिंक करता है, आप देखेंगे तो टाइमर और operation लाइट दोनों एक साथ में ब्लिंक होता है। अब उसे देखना है, गिनती करना है कि कितनी बार ब्लिंक हो रहा है। तो यहाँ पर मैं बताया हूँ कि अगर दो बार operation लाइट, दो बार टाइमर लाइट अगर ब्लिंक करता है, अगर होता कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सिर्फ टाइमर लाइट ही ब्लिंक करता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सिर्फ operation लाइट ही ब्लिंक करता है। तो यहाँ पर देखना है, ध्यान देना है, तभी आप फॉल्ट को समझ पाएंगे। तो यहाँ पर दो बार operation लाइट ब्लिंक करता है, दो बार टाइमर लाइट ब्लिंक करता है। तो यहाँ पर फॉल्ट सीधा हम उसको टारगेट करते हैं, जो कि o general DC inverter air conditioner की तरफ से है कि रूम टेम्परेचर सेंसर फॉल्ट होता है वहाँ पर। अब वह फॉल्ट कैसे होता है उसे भी मैं बता देता हूँ, और उसे कैसे आप सही कर सकते हैं उस फॉल्ट को। जो भी एरर है इसमें, इस एरर को फिक्स कैसे कर सकते हैं। अगर रूम टेम्परेचर सेंसर फॉल्ट है तो वहाँ पर चेक करेंगे होता क्या है। रूम टेम्परेचर सेंसर वैसे तो ख़राब नहीं होता, ख़राब कैसे होता है कि उसमें रगड़ कर, घिस कर या फिर किसी तरह से वह कट जाता है। कट जाता है तो वो काम करना बंद कर देगा। रूम टेम्परेचर सेंसर कोई भी डीसी inverter air conditioner का हो या फिर या फिर नॉन inverter air conditioner का हो, कोई भी सेंसर हो, अगर कट जाएगा तो ख़राब हो जाएगा, काम नहीं करेगा वो। तो उसे चेक करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो कट गया हो या फिर उसमें जो उसके जैक लगे होते हैं पीसीबी के अंदर, पीसीबी के अंदर अगर जो जैक लगे होते हैं, कभी-कभी होता है कि उसमें कार्बन आ जाता है या फिर ढीला हो जाता है। वैसे तो ढीला कंपनी ने लगा करके दिया होता है तो जल्दी ढीला नहीं होता है, लेकिन कुछ कंपनी में लग करके ही आता है तो ढीला ही आता है वो। तो वहाँ पर देखना होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जैक ढीला है, जैक ढीला भी हो सकता है और उसका सेंसर का वायर जो होता है ब्लैक कलर का वो कट सकता है, तो भी यह सेंसर काम नहीं करेगा। तो इस तरह का एरर शो करेगा। ऑपरेटर operation लाइट दो बार ब्लिंक करेगा और टाइमर लाइट भी दो बार ब्लिंक करेगा। तो समझ जाइए रूम टेम्परेचर सेंसर फॉल्ट है, या तो उसे आप चेंज करें या तो उसे फिक्स करें। अगर ढीला है जैक तो फिक्स करें, अगर वायर कटा है तो उसे फिक्स करें। तो उसे फिक्स कर देंगे तो ये इस तरह का जो लाइट ब्लिंकिंग हो रहा है इस तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, फिर आपका air conditioner सही से चलने लगेगा। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं, पास है नेक्स्ट एरर जो कि operation लाइट दो बार ब्लिंक करता है। यहाँ पर मैं लिखा हूँ operation light blinking two time plus timer light blink. यहाँ पर देखिए दो बार यहाँ पर operation लाइट ब्लिंक करता है और टाइमर लाइट भी यहाँ पर ब्लिंक करता है। तो यहाँ पर कौन सा फॉल्ट होगा, यहाँ पर दो बार टाइमर लाइट operation लाइट दो बार ब्लिंक करेगा, टाइमर लाइट यहाँ पर तीन बार ब्लिंक करता है। तो इस तरह का एरर जो होता है, इस तरह का फॉल्ट होता है, इसमें कॉइल टेम्परेचर सेंसर का फॉल्ट होता है। अब देखिए यहाँ पर कॉइल टेम्परेचर सेंसर और रूम टेम्परेचर सेंसर दोनों एक साथ में लगे होते हैं। किसी किसी air conditioner में एक ही जैक में दोनों सेंसर लगे होते हैं। किसी किसी air conditioner में ऐसे होते हैं कि दोनों अलग-अलग जैक होते हैं, रूम टेम्परेचर सेंसर और कॉइल सेंसर के अलग-अलग जैक होते हैं। तो उसे देखना है, सेम वही देखना है। इसमें भी कहीं ऐसा तो नहीं कि वायर कटा हो, तार कटा हो या फिर उसका जैक ढीला हो। इसमें क्या होता है, रूम टेम्परेचर जो सेंसर जो है ना, वो ठीक कूलिंग कॉइल के ऊपर लगा होता है, फ्रंट साइड में एकदम लगा होता है। जब हम फ्रंट पैनल हटाएंगे तो उसके ठीक नीचे ब्लैक कलर का कॉइल के साथ में कॉइल नहीं, वो, वो जो कूलिंग कॉइल होता है, कूलिंग कॉइल के ठीक सामने लगा होता है, लेकिन ये कॉइल सेंसर जो होता है, जो पाइप, कॉपर पाइप होता है साइड में, वहाँ पर लगा होता है कॉइल सेंसर। तो इसे चेक करना है कि कॉइल सेंसर कटा पिटा तो नहीं है, या फिर जैक ढीला नहीं है, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं, चेक करके देखिए कि सेंसर कहीं ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल ख़राब हो गया हो, काम करने की पोजीशन में ना हो। तो इस तरह का सेंसर काम नहीं करेगा। सेंसर कैसे चेक किया जाता है, ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में फ्लैश हो रहा है या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। कोई भी सेंसर हो, आप उसे कैसे चेक करना है, कैसे फाइंड आउट करना है कि सेंसर हमारा फॉल्टी है, तो जाकर के उस वीडियो को देखिए और सीखिए। तो यहाँ पर इस तरह के फॉल्ट आते हैं, कॉइल टेम्परेचर सेंसर फॉल्टी होता है, तो इस तरह के operation हो लाइट, जो operation light blink करता है, टाइमर लाइट ब्लिंक करता है, operation लाइट दो बार ब्लिंक करता है और टाइमर लाइट दो तीन बार ब्लिंक करता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट हम एरर की बात करते हैं। नेक्स्ट एरर है हमारा कि timer light blink three time. अब यहाँ पर देखिए operation लाइट यहाँ पर ब्लिंक बिल्कुल भी नहीं करेगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर operation लाइट और टाइमर, टाइमर लाइट यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, टाइमर लाइट तीन बार ब्लिंक करेगा, थ्री टाइम। आप उसको गिनती का जब स्टार्ट करेंगे ना, इंडोर को जब ऑन करेंगे तो वहाँ पर टाइमर लाइट एक बार, दो बार, तीन बार ब्लिंक करेगा। दस सेकंड के अंदर ब्लिंक करता है, दस से पंद्रह सेकंड के अंदर तीन बार ब्लिंक करता है। तो थोड़ी देर तो सिस्टम चलता है, थोड़ी देर चलने के बाद तुरंत ये क्या होता है कि एरर आ जाता है। जब सिस्टम चल नहीं पाता है, वर्क नहीं कर पाता है, तो एरर आ जाता है यहाँ पर। अब देखिए इसका फॉल्ट क्या है कि indoor PCB relay or outdoor PCB fault. अब देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है कि इस तरह का एरर जब आता है, operation लाइट यहाँ पर टाइमर लाइट अगर तीन बार ब्लिंक करता है तो इसे हम चेक करेंगे indoor PCB relay or outdoor PCB fault. अब इसे कैसे फॉल्ट को फाइंड आउट करना है, यहाँ पर तो मैं सिर्फ फॉल्ट को बता दिया हूँ लिख करके, लेकिन फाइंड आउट कैसे करना है। अगर तीन बार लाइट ब्लिंक कर रहा है टाइमर लाइट, तो उसे हम समझेंगे कि इंडोर की पीसीबी में भी ख़राब हो सकता है, आउटडोर का पीसीबी भी ख़राब हो सकता है। लेकिन कैसे चेक करेंगे इंडोर का पीसीबी ख़राब है या फिर आउटडोर का पीसीबी ख़राब है, तो उसे चेक करने के लिए ध्यान से सुनिए और हमारी बातों को अपने माइंड में बैठा लीजिए, क्योंकि इस तरह का जिस तरह से मैं बता रहा हूँ, जिस तरह का वीडियो मैं देता हूँ आप लोगों को, पेड कोर्स में भी आपको नहीं मिलेगा इस तरह का वीडियो। इसलिए कंप्लीट जिस तरह से मैं समझा रहा हूँ उसको अच्छी तरह से अच्छी तरह से समझिए और अपने दिमाग में बैठाइए।
तो यहाँ पर चेक करेंगे इंडोर का जो पीसीबी होता है उसका जो आउटपुट होता है, आउटपुट जो निकलता है वह जो सीधा आउटडोर को जाता है। तो इनपुट सप्लाई सबसे पहले हम चेक करेंगे, इनपुट सप्लाई जा रहा है हमारे पीसीबी में, लेकिन आउटपुट सप्लाई निकल रहा है कि नहीं रिले से। रिले से जो निकलता है वो सीधा सीपी का वायर जो कंट्रोल वायर होता है वो सीधा कंप्रेसर तक जाता है आउटडोर को स्टार्ट करने के लिए। तो आउटडोर की सप्लाई हम उसे चेक करते हैं कि क्या हमारा आउट आउटपुट सप्लाई निकाल रहा है कि नहीं रिले। अगर निकाल रहा है तो समझ जाइए कि हमारा इंडोर का पीसीबी सही है और आउटडोर की पीसीबी में प्रॉब्लम है। लेकिन आउटपुट सप्लाई अगर नहीं निकाल रहा है तो समझ जाएंगे कि इंडोर का पीसीबी ही ख़राब है। तो उसे हम फिक्स करेंगे, उसमें पीसीबी में क्या ख़राब है उसे चेक करेंगे। अगर चेक करना आपको मालूम है तो चेक करेंगे, नहीं तो आप शॉप में भी दे सकते हैं। इसके इंजीनियर अलग होते हैं, टेक्नीशियन अलग होते हैं, वो लोग रिपेयर करके दे देंगे। लेकिन आउटपुट सप्लाई अगर निकाल रहा है तो, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, आउटडोर का पीसीबी हम चेक करेंगे कि इनपुट सप्लाई है कि नहीं। उसमें इनपुट सप्लाई आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो रास्ते में कहीं से हम कम्युनिकेशन वायर जो होता है वहाँ पर चेक करेंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं कि रास्ते में कहीं ब्रेक हो और सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा हो आउटडोर पीसीबी तक, तो उसे हम चेक करेंगे और उसे फिक्स करेंगे। अगर आउटडोर का पीसीबी ख़राब है तो उसे हम रिपेयर करेंगे। चेक कैसे करना है पीसीबी को, ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसको भी जा करके नीचे आप हमारे चैनल पर जाइए, वहाँ पर जा कर के आप फाइंड कर सकते हैं, देख सकते हैं हमारा वीडियो और सीख सकते हैं पीसीबी को कैसे चेक किया जाता है, उसमें क्या ख़राब है, पीसीबी ही ख़राब है या फिर कोई और दिक्कत है। तो इस तरह से उस फॉल्ट को हम फाइंड आउट कर सकते हैं और फिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह के एरर वहाँ पर फिक्स हो जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यहाँ पर देखिए timer light three time blinks, यहाँ पर देखिए वही फॉल्ट है जो पिछली बार जो मैं बताया हूँ फॉल्ट, वही फॉल्ट सेम है, लेकिन इसमें भी अलग-अलग फॉल्ट हो सकते हैं। हो सकता है कि जो मैं बताया हूँ एक पीसीबी, पीसीबी का फॉल्ट और एक आउटडोर पीसीबी का फॉल्ट, लेकिन हो सकता है कि दोनों भी सही हैं फिर भी इस तरह का एरर आ रहा है। तो उससे कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले इसे हम चेक करेंगे। अगर यह, यह प्रॉब्लम नहीं है आपके सामने तब हम पीसीबी को चेक करेंगे। यहाँ पर देखिए बताया गया है voltage up down और outside, outside home main supply problem. तो यहाँ पर मैं लिख करके बताऊँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा कि वोल्टेज अप डाउन कभी-कभी होता क्या है कि अगर 220 का करंट पे हमारा इन्वर्टर एयर हमारा air conditioner वर्क करता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि 220 से कम वोल्टेज होता है, वोल्टेज अप डाउन होता रहता है, किसी किसी एरिए में होता है कि वोल्टेज कभी 180 हो जाएगा, 190 हो जाएगा, 160 हो जाएगा या फिर 220-30 हो जाएगा। अगर इस तरह का लाइट आपका ब्लिंक हो, इस तरह का आप आपका वोल्टेज अप डाउन हो रहा है तो, तो ये है, यह एरर आपको देखने को मिल सकता है। Timer light blink three time इस तरह से ब्लिंक करेगा और आपको आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, एसी में कोई दिक्कत नहीं होगा, फिर भी आप परेशान हो जाएंगे।
इस तरह का अगर प्रॉब्लम आता है तो पहले उसे फिक्स करिए जहाँ से लाइट आपका वोल्टेज अप डाउन हो रहा है, उसे पहले सही करिए। या तो आपके घर के बाहर से जो मेन वायर आ रहा है ना, जो पोल से खंबे से जो मेन वायर आ रहा है, वहाँ से वहाँ से ढीला भी हो सकता है, कार्बन हो सकता है। कार्बन अगर वहाँ पर रहता है और वहाँ पे कुछ अगर हिल जाता है वायर तो वहाँ पर क्या होता है कि अप डाउन होने लगता है वोल्टेज। तो उसे पैसे पहले फिक्स करिए ताकि आपके घर का वोल्टेज मेंटेन रहे, 220 का करंट वहाँ पर मेंटेन रहे। और वहाँ पर फिर वो air conditioner को क्या करेंगे, अगर फिक्स हो जाता है तो air conditioner को बंद रखेंगे कम से कम 15-20 मिनट या फिर आधे घंटे 20 मिनट कुछ देर तक बंद रखेंगे। बंद करने के बाद वापस से जब air conditioner ठंडा हो जाता है फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे तो नॉर्मली वर्क करने लगेगा air conditioner. इस तरह के फॉल्ट होते हैं। बस यही सिंपल सा होता है कि O general DC inverter air conditioner में यही सब फॉल्ट होते हैं। और नेक्स्ट हम बात करते हैं, एक और फॉल्ट है हमारे पास, timer light blink two time. अब यहाँ पर देखिए टू टाइम अगर टाइमर लाइट, जो ये टाइमर लाइट है ना, ये सिर्फ दो बार ब्लिंक करता है, operation लाइट ब्लिंक नहीं करता है यहाँ पर। तो यहाँ पर कम्युनिकेशन एरर यहाँ पर माना जाता है। कम्युनिकेशन एरर क्या है कि इनडोर से लेकर के आउटडोर को जोड़ने वाली वायर जो होती हैं वो कम्युनिकेशन वायर होती हैं और वह उसे देखना होता है, कहीं ऐसा नहीं कभी-कभी होता है चूहे काट देते हैं या फिर किसी वजह से वो कट फिट जाता है, तो उसे चेक करना होता है कि कम्युनिकेट कर रहा है कि नहीं आउटडोर से लेकर के इंडोर तक। क्योंकि डीसी inverter air conditioner और inverter air conditioner में क्या होता है, कम्युनिकेशन वायर अगर काम नहीं करेगा तो सिस्टम बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। वैसे डीसी inverter air conditioner हो या फिर inverter air conditioner हो या फिर नॉन inverter air conditioner हो, कोई भी air conditioner हो, अगर कम्युनिकेशन वायर वहाँ पर कम्युनिकेट नहीं कर रहा है तो सिस्टम पूरा काम नहीं करेगा। कभी इंडोर चलेगा तो आउटडोर नहीं चलेगा, आउटडोर चलेगा तो इंडोर, इस तरह से कोई कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होते हैं और उसमें एरर शो करता है। ये सारे फॉल्ट होते हैं O general DC inverter air conditioner में। और भी मैं जो o general का डी inverter air conditioner होता है, o general का नॉन inverter air conditioner होता है, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उसमें क्या-क्या फॉल्ट होते हैं, कौन-कौन सा एरर शो होता है, कितनी बार operation लाइट ब्लिंक करता है, किस कितनी बार टाइमर लाइट ब्लिंक करता है। I hope कि आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है, कुछ आपके समझ में ना आया हो तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं।